यो तेती बेलागो परसंग हो जब स्वामी रामा तिर्थ जापान को यात्रा गरी रहे गा थिये भारत बाट जापान जादा उनी पानी जहाज बाट यात्रा गरी रहे गा थिये ये जहाज मा एक जना जापाने ब्रिद्द पनी थिये चसको मेर लगभग 90 को हरारी को हुदो ती जापाने ब्रिद्द का हाथ खुट्टा थर थर कापी रहे गा थिये रा आखा पनी निकाई कमजूर जस्ता देखिन दि तर ती गमजूर ब्रिद्द पनी उनी चिनिया भास स्थिकने को लागी चिनिया भास संबन्दी किताब पड़ी रहे का थिये स्वामी रामा तेल थ ती जापानी को लगन देखेर प्रभावित भये उनी ती जापाने ब्रिद्द को प्रिएस देखेर चुपचा बशी रहन सके नन उनी ले ए थी ब्रिद्द लाइ सुदह, ए थी ब्रिद्द भ्वायर अपनि तपाई सիनिया भासा शिक की रन पायबकुछ अथा शिख्ण हुजी रहन पायबकुछ चिनिया भासा तर्शंग्षार कई गठीन तं भासा मात्य कोयेकु यो भासा रामरोरी शिक्नको लागे, तपाई हमें जासा तिस्रु भासा भासीलाई निक्कई बस लाख्ष, औने तपाई इस्ते कठीन भासा कोईले समिशीव सकने होला, रा कोईले इसको उपय गर्न पाउन होला, उनको यो भणाई सुनी सके बसी, ति ब्रित जापानीले स् आपनो जीबन बेक्कार को लाख्ष, मर्नो तो एक दिन छान है, सबय कुरा हमिलाई सबय लाई था छ, तर एती महानिसले मिर्थिवारे मात्र सोची बने उसले जीबन मा, कईले केई काम बने गना सकताई ना, तिसले नया कुरा शिक्न, उमेर लाई कईले बादक ठाननू, उनले जबाब दिये को सुने र, स्वामी रामा देर्था हर्ष अभिबोर भाये, और ती जापाने ब्रिद लाई, जोकेर अभिबादन गरे, और आपनो इस्तान मा गई, सोस्मग्न भाई बशे, तिसले हामिले हरे कुरा शिक्ने बलामा, उमेर लाई बादक ठाने र, शिक योने जीवन को उपयकता ज्यान हो और शिक नक लागे, कोने उमेर उधाई न बनने को राखो, संदेश इसका धाले, दिये को सा धन्यवाद झाले हाई झाल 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 झाल